दोस्तों अगर आपकी गैलरी से कोई फोटो डिलिट नहीं हो रही है आप फोटो को डिलिट कर रहे हो बट वो फोटो दुबारा से आपकी गैलरी में आ जाती है तो ऐसे में आप उस फोटो को डिलिट कैसे कर सकती है जिससे कि वो फोटो आपके गैलरी में दुबारा से आउगे यहां पर आपको Apps पे क्लिक कर будете इसके बाद आप यहां पर यहाँ पर क्लिक करें तो अभी आपके मोबाइल के सबी एप सिंद्ड यहां पर आजाये is और इस एंटरफेस पर आने का एक डिर्यक्ट सोटकर्ट बी बस आपको यहाँ पे gallery पे long press करके रखना है इसके बाद आपको यहाँ पे app info का option दिखाई देगा आपके case में i button का option भी हो सकते हैं बस आपको वहाँ पे click कर देना है तो direct आपके सामने ये screen आ जाएगी ठीक है तो अभी आपको सबसे पहले यहाँ पे clear catch पे click कर देना है तो अभी आपको इसे यहाँ पे force stop कर देना है ठीक है and last finally आपको अपने gallery का update को uninstall करना होगा यह problem latest version में आई हुई है तो आप gallery का latest version को uninstall कर दीजिए तो आपकी यह problem अपने up solve हो जाएगी तो लो जी यहाँ पे gallery का update uninstall हो चुक्या है don't worry इससे आपकी कोई भी video photo deleted नहीं होगी तो इस बात से तो आप tension theory रहो तो अभी आप gallery को open करेंगे तो यहाँ पर आप कुछ भी ना देखके परसान मत होना क्योंकि आपने gallery का clear catch किया था इसलिए आपकी photo video यहाँ पे दुबारा से load होगी तो आप यहाँ पे थोड़ा wait करेंगे तो आपकी video photo यहाँ पे load होना start हो जाएगी देख सकते हैं यहाँ पे दीरे दीरे सबी video photo मेरी यहाँ पे load हो रही है तो लो जी देख सकते हैं यहाँ पे सभी वीडियो फोटो यहाँ पे आ चुकी है अब आप जिस भी फोटो को डिलेट करना चाहते हो आप उस फोटो को डिलेट कर सकते हैं वो फोटो आपकी दुबारा से वापस नहीं आएगी लेकिन अगर by chance इस method से आपकी यह problem solve ना हो तो कोई बात नहीं यह काम आप file manager से भी कर सकती है बस आपको file manager में आ जाना है अब जिस भी location में आपकी वो फोटो रखी हो यह जिसे आप delete करना चाहते हैं आपको उस location पर आ जाने अब भी यहां से आप उस photo को delete कर देजाएगा तो वो फोटो आपकी वापस gallery में सो नहीं करेगी ठीक है तो ऐसे भी आप इस problem को solve कर सकती है